गुरू देव के चारण, गुरू देव के चारण, मन भूल मत जैयो, गुरू देव के चारण, मन भूल मत जैयो, गुरू देव के चारण तो संत सन्याशियों का काम है परहित करना प्रुपकार करना जोगे परहित तो सरी सधरम नहीं भाई और परपीडासम नहीं अधमाई लेकिन कहते ना नरक्या कर ले समय सब करवादे समय बड़ी वलवान और गोपी लूटी भीलोने वही अरजुन वही जो उसने आंखों जो उसने आंखों देखा है तो हमें क्या है बेदों की तरफ लोटना पड़ेगा अपने बच्चों को बेदों का ज्यान देना पड़ेगा तो भारत कैसे संत रिशी के मार्ग पर चलते हुए आगे बढ़ेगा भारत की संस्कृती कैसे बची रहेगी यानि पाश्चास संस्कृती की ओर जिस तरह से हम भाग रहे हैं उसको रोकने में पूज संत गड़ की कैसी महती भूमिका रहेगी उसके बारे में आज बाच्च भर में प्रतिष्ठा है ऐसे पूज मनमोहन गिरी महराजी हितैशी बाब हमारे साथ में उनसे बाच्चीत करते हैं कि कैसे रिशी परंपरा से चलते हुए अपनी सनातन संस्कृती की परंपरा से चलते हुए पूज महराजी हमारी सनातन संस्कृती बची रहेगी वरना जिस पहले तो मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, कि आपने एक बहुत अच्छा प्रियतन किया है, और आप जो है, ये जो परसन आपने पूछा है, लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, हमारे बेद का एक सुत्र है, ब्रम सत्यम जगत मिथ्या, यानि प्रमात्मा सत्य है, और संसार परिवर्तन सील है, परिवर्तन जो है, ये प्रकृति का नियम है, अब देखिए, अब ये परिवर्तन है, कि जहां पास्चात्य संस्कृति जिसको हम कहते हैं, वहां भोग की संस्कृति थी हूँ, और इतना भोग वहाँ पर महुँच गे लेकिन आज वो वापिस लोट रहे हैं उस भोग से और आज हमारे हां इतना ध्यातम था, इतना त्याग था, इतनी नैतिकता थी आज हम भोग की तरफ खिचे चले जा रहे हैं तो यह परिवर्तन है, क्या है? परिवर्तन है और इसको कोछ रोक भी नहीं सकता, तो आज भी एक परिवर्तन है, जो हम कहते हैं ना वैं, सत्युग, त्रेता, दौपर, कल्यूग, अब देखें इसके बाद फिर लोटके सत्यूग आएगा, तो अब कल्यूग है, लोटके फिर सत्यूग आएगा, तो इसमें कोई चिंता कर करने की बात नहीं है ये तो परिवर्तन है और जब परिवर्तन है तो ऐसे परिवर्तन में हमें क्या करना चाहिए हम क्या कर सकते हैं ये प्रभू से प्रार्षना कर सकते हैं ये प्रभू अपने इस परिवर्तन में थोड़ा हमें बचा के रखना हम पर किरपा करना तो कि जान सके जिद्धे ही जनाई जाने ही तुम्ही तुम्ही हो जाई मानव के हाथ में कुछ भी नहीं है में लिख कर देता हूं करम करने में मानव सोतंतर है फल में परतंतर है तो हम करम क्या कर सकते हैं हम भगवान से प्रार्थन ही तो कर सकते हैं आपने शुरुवात में संतों की सन् संच नियश क्या है ऑनासरितय करम फ्लम कारियम करूतिय से संच योगी नैचे नगनी नाचेख करीय है जो करने योग करम करता है और उसके फल की इच्छा नहीं करता ओश गारू संच होता है जिस कुझे अंदर ये हो वो संत होता है तो संत सन्याषिव का काम यह परहीत करना प्रोफकार करना जो के परहीत तो सरीषधर्म नहीं भाई और परपीडासम नहीं अधमाई लेकिन समय का प्रभाब होता है और आज समय क्या है मैंने आपको बता है ये परिवर्तन होता रहता है इसलिए आज ये परिवर्तन का समय है निराश नहीं होते लेकिन क्या करते हैं वो अपने करतब्यगा केवल पालन करते हैं अब समय पर उसका आशर होता है नहीं होता है उन्हें कोई चिंता नहीं करेंगे इसका क्या फल मिलता है इसके उसे चिंता नहीं करते तो कि वो सन्यासी हैं कहा ना कि काम्या नाम करम नाम न क्या फल्टों होगा ही होगा अब क्या होगा इसकी वो चिंता नहीं करता है। पोड़कर महाराजी उसी प्रिश्न पर आते की कैसे नई पीड़ी जो है वो पश्चया संस्क्रती की ओर तेजी से भाग रही है, वो कैसे बचे अपने संस्कार अपनी संस्क्रती को बचा कर और जो वर्ष गौरोम ही था वो भरत वर्ष फिर गौरोम ही देखो, इसका एक सहज उपाय है, बड़ा सर उपाय है, हमें जो है अपने बच्चों को बेद की शिक्षा देनी पड़ेगी, बेद का ज्यान देना पड़ेगी, थोड़ा बेद को समझ ले, बिद धातू से बेद समझ की उत्पत्ती हुई है, बेद का अर्थ होता है ज्यान, हम अपनी संस् कुछ लोग नाम तो बता देते हैं, लेकिन उनने आज तक देखे तक नहीं है, आज तक देखा तक नहीं है, कुछ लोग मुझे ऐसे मिले उनने देखे तो हैं, लेकिन आज तक खोल के नहीं देखा, पढ़ना तो बहुत बड़ी बात है, कुछ लोग मैंने ऐसे मिले, लोटना पड़ेगा, अपने बच्चों को बेदों का ज्यान देना पड़ेगा, देखे, पहले हमारे यहां क्या होता था, हमारे बेदों में च्यार आस्रमों की बात थी, ब्रहम्चरिया आस्रम, ग्रिष्टा आस्रम, बानप्रस्टा आस्रम, सन्यास आस्रम, अब थोड़ा इनको देखे तमने कितनी सुंदर व्यवस्था थी ये ब्रह्म चरिया का मतलब समझ लिए ब्रह्म के चार अर्थ है और चरिया के चार अर्थ है ब्रह्म मैंने वेद चरिया मैंने अध्यन करना तो वेद का अध्यन करना ये क्या है ब्रह्म चरिया है ब्रह्म मैंने ग्यान चर अज़्सक्रिए मनें बिचण करना जय्नि प्रमात्म का समन्म नहीं कहें अज़्सक्रिय जय्नि तो पत्स वर्स टक की ढ़िए को ख्रंड़तनی करें का और अध्यन करेगा ज्यान का उपार्जन करेगा तो अगर हम उसी सवुष्कृती पर लोट आए उसी बात पर लोट आए तो समझा हमारा कल्यान हो जाएगा कल्दान हो जाएगा इसके बाद 25 वर्स के बाद फिर उग्रिष्ट में प्रवेस करता था और क्या था एक नारी सदा ब्रमचारी एक नारी कि उसकी बाती जिससे साध्री होगी बाकि उसे दीगर कगर कोई भी है तो क्या था कि बड़ी है माता ब्राबर की है बहन छोटी है बेटी और जो पत्नी है उसको भी पत्नी नहीं धर्म पत्नी कहा जाता था अब यहाँ पर एक बात देखिए यहाँ पर देखिए जो एक नारी सदा ब्रहमचारी की जब बात आती है तो उसमें जो पढ़ लिख लेता था जो ज्ञान होता था उसको पंडित कहा जाता था विद्वान को विद्वान हो जाता था 25 मुन उसको पंडित कहा जाता था अर उसमें देखें उसका लक्षन क्या था, किसे कहा जाता था पंडित, मात्री वत परदारेशू, परद्रबेशू, लोश्टवत, आतम बस्र भूतेशू ये पश्यतीश है पंडिता, जो प्राइष्ट्री को माता के समान समझता है, दूसरे के धन को मिट्टी के समान समझत अगर हम चाते हैं कि हमारी जो संस्कृति बची रहे और हमारी संस्कृति का जो है आज बोल बाला रहे तो निश्चित है कि हमें वेदों की तरफ लोटना पड़ेगा अगर हम वेदों की तरफ नहीं लोटे तो संस्कृति को बचाएगा और संस्कृति को बचाने के लिए वेदों की तरफ लोटना पड़ेगा लेकिन आज कल पूझ महराजी ये देखने को मिलता है कि पढ़ाई लिखाई करने वाले बच्चे अधन करने वाले जो तैयारी कर रहे हैं तो कहते हैं कि कोर्स का इतना बर्डन इतना भार है कि वो तो बेद की बात क्या करें हनुमान 40 भी खोल कर नहीं देखते ने तो ये देखिए ये किसके हाथ में ये हमारे हाथ में ने हम इस शिक्षा पद्रति को बदले ना इस शिक्षा पद्रति को बदले देखिए दो चीज है या पहले हमारे या क्या कहा जाता था बिद्या कहा जाता था आज हमारे या सिक्षा में यही तो कहना चाहता हूँ बेदों में विद्ध्या है शिक्षा नहीं है वेदों में विद्ध्या है और आज शिक्षा है और विद्ध्या में क्या अंतर होता है कि विद्ध्या से भी मुक्ति है विद्धा वो होती थी जो बंदनों से मुक्ति दिलाती थी अर शिक्षा वो है जो आज के बल रोजगार दिलाती है तो इसलिए हमें क्या है कि देखिए कि अगर आज हम इस शिक्षा परनाली को बदल दे फिर दूसरी बात यह सिक्षा परनाली हमारी नहीं है यह मैकाले की सिक्षा परनाली है तो थोड़ी सिक्षा परनाली को बदल दो देखिए मेरी बात को थोड़ा अन्था नहीं ले जाना मैं किसी राजनितिक पार्टी से या मैं किसी संपरदाय को किसी मजब को मैं उस किसम का सादू नहीं हूँ मेरा अभी शेय नहीं है लेकिन जो सच है मैंने कहा है सच तो बोल किसी की इरिशाद वेश कोई बाड़ी नहीं बोलेंगे अब देखिए जिस वक्त देश सब्तंतर हुआ सबसे पहला शिक्षा मंत्रिया मुसल्मान बनाया गया क्यों उसे क्या जानकारी थी धर्म निर्पेश की परिवासा उस समय बताई जा देखिए धर्म निर्पेश क्य कैसे हो गया धर्म निर्पेश यहां की संसरति यह देखिए क्या है मैं आपको बताता हूं मैंने फिर कहा मेरे पास इतना कुछ कहने को है जो अपने आपको धर्म निर्पेश कहते है ना लेकिन फिर वही बात आती है कि मैं सादु हूं मैं कहता हूं सबका भला हो तो कि मेरे कोई वो सिखाया गया मेरे माबापने मेरे गुरुवों ने वो पढ़ाया है कि सर्वे भवन्तु सुखीना सर्वे संतु जो भाला मारे तलवार के काट दे उसका भी भला होगा नहीं उसके लिए दो चीज है उसके लिए हमें ऐसे वीर त्यार करने पड़ेंगे मैं सादू हूँ मेरा हाथ छमा कोई जाएगा मेरा हाथ छमा की ओर जाएगा लेकिन मैं ऐसे बच्चे त्यार करूँ जैसे बच्चे त्यार करूँ कि मैं छमा कर रहा हूँ और वो फिर भी नहीं मान रहा, तो मैं ऐसे बच्चे त्यार कूँ जैसे विश्वामित्र का कम थे, क्या राक्षसों को मार नहीं सकते थे, क्यों राम लक्षवन को लेने के लिए है, विश्वामित्र इत्रे सक्सम थे, राक्षसों का वही खात्मा कर देते, इसलिए देखो म तो आज मैं कहता हूँ जो वास्तों में संत हैं सादू है सन्यासी है वो ऐसे बच्चे त्यार करें ऐसे वीर त्यार करें यहां मैं एक बात जरूर कहूँगा वीर हकीकत राये का मैं जरूर नाम लूँगा एक थोटा बच्चा था था अब देखिए मुला जी ने कह दिया कि इसने बीबी फात्मा को गाली दिये हम इसको फंसी पर रठकाएंगे मा ने भी कहा बेटा तू मुसलिम मन जा बाप ने भ कि धर्म से नहीं जिखूँगा इसलिए आज मैं यह नहीं कहूँगा कि तुम फंसी चड़ाना चाहता है उसको फंसी पर तुम लटका दो उससे पहले लटका दो एक विशह पे जैसे आप कहा रहा है कि हम ऐसे सिस तयार करें तो आज मठ मंदिरों में कहां ऐसे सिस तयार कि मठ मंदिरों में तो परशाद है भौजन है बच्चा आननंद में रहो खुश में रहो यही चल रहा है एक गुर्कुल की परमपरा है जो मठ मंदिरों से चलती थी हो आज देखने को बहुत कम धिख रही है कि कि आप की कमी है हमारे हां हर चीज का लक्सन है वह मैंने अभी कहीं नी लिक्राइब भग्मा पहन लिया और जिसने जटा रख लियो वह सादू है या जो मठ बना के बैठिया वह वह ऐसा तो नहीं है चिसने इसने अपनी मन और इंद्रियों को साध लिया, वही तो साधू है, अगर तुम बेद पढ़ लेते तो तुम्हे पजागा चल जाता, कशोटी हो जाती तुम्हेरे पास, तुम्हे पहचान हो जाती, कि साधू है या नहीं है, इसलिए बेदों की तरफ मूड़ो, मूल चीज है कि बेदों का ज्यान प्राप्त करो और जब बेदों का हमें ज्यान हो जाएगा हमें अपड़ाप पहचान हो जाएगी यह सादू है या स्वादू है हम क्यों जाएंगे उसका बिरोध करेंगे हम संतों की सरण में जाएंगे हम साद्वनों की संड में जाएंगे कब? जब हमें वेदों का ज्यान होगा लेकिन ये आज कोई जरूरी नहीं है मैं ये नहीं कहता मैं शिक्षा कभी ब्रोध नहीं करता शिक्षा भी आज की युग में जरूरी है ये भी बहुत जरूरी है लेकिन शिख्षा के साथ साथ बिद्या का होना बहुत जरूरी है और बलकि मैं एक बात जरूर कहुँगा शिख्षा हो या मत हो अगर हमारे पास बिद्या है ना हमारा जीवन सुख में कटेगा हमारा जीवन शांती में कटेगा हमारा जिवन संतोस से कटेगा बैए पक्षी जो है दो पंखों से उड़ता ना बेक्षी दो पाउं से दो उड़ता ना मैने को शिक्षा भी हो बिद्या भी हो बिद्या से क्या है तुमारे बंदन खुल जेंगे अगर वेद की तरफ नहीं लोटे तो में निश्चित है कि बिनास निश्चित है अगर इस बिनास से बचना चाते हो अगर इस पतन से बचना चाते हो अगर अपना उठान करना चाते हो तो बेदों की तरफ लोटना पड़ेगा तो कि मेरी मा ने मेरे को एक सुत्र दिया था कि पढ़ोगे लिखोगे बनोगे महान और जहां भी जाओगे मिलेगा सम्मान मा के सबत थे तो मैं कहत बेद को पढ़ना ही पढ़ना है, उन्होंने ये नहीं खाग कि बेद को पढ़ना है, और उस बेद को जो लिखा है, उसको हिर्दे में धान कर लेना ये लिखना है, तब ही महान बनोंगे, इसलिए बेदों को पढ़ना और अपने फिर हिर्दय में या अपने कंठ में उसको लिख लेना पहले क्या होता है ना मारे बेदों को सुरूती भी बोलते है सुरूती का मतलब क्या होता था केवल बेदों को गुरू लोग पढ़ाते थे ज्यान देते थे बेद का और सिश्य लोग उसे कंठ में धर लेते थे यही तो लिखना होता था पूझ महराजी ने इतनी बातों में ये बताया कि अगर भारत वर्ष को बचाना है अपनी संस्कृति को बचाना है अपने सनातन को बचाना है तो आप सब पराण और परण से तह कर लिजे की वेद की और लोटे अपने सनातन परंपरा की और लोटे जिस तरह से चार आशरम की व्यवस्था के बारे में पूझ महराजी ने बताया उस ओर अगर लोटेंगे तभी हमारा सनातन बच पाएगा और सनातन अगर बच पाएगा तो विश्व की जो संस्कृतियां है वो भी बच पाएगी क्योंकि विश्व के कल्याण का मूल मंत्र सिर्फ और सिर्फ कहीं पर है तो वो सनातन में है वो सनातन में है तो हम सब लोटे सनातन की और नई पीडिच है, डॉक्टर हों, इंजीनियर हों, I.S. हों, P.C.S. हों, किसी भी तरह है, कि या तैयारी कर रहे हों या बन गए हों, वो सारे के सारे लोग समय निकाल कर वेद का ध्यन जरूर करें, वेद का ध्यन जरूर करें, गुर्देव महराजी की जो वाडी होती है, वो एक ब्रम्हवा के होता है, वो जो कहते हैं, वो सब्द सब्द सत्य साबित होता है, तो भारत को बचाने में हम सब महती भूमिका तभी निकालेंगे, जब हम बेद की और लोटेंगे.